Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 27 October 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि यूएनएचआरसी के विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर था केपी अश्विनी। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि संयुक्त राज्य अमेरिका के किस शहर ने 2023 से दिवाली पर पब्लिक स्कूल हॉलिडे की घोषणा की है? करेक्ट आंसर था न्यूयॉर्क। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटिश देश के पहले और सबसे कम उम्र के पीएम बनने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। उनकी क्या उम्र है? करेक्ट आंसर है 42 इयर्स। डिटेल्स देख लो। तो ऋषि सुनक यूके के पीएम और भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश प्रधानमंत्री होंगे। अपने पुराने नियोक्ता बोरिस जॉनसन द्वारा वापसी करने के उनके प्रयास को रद्द करने के बाद उन्होंने कंजर्वेटिव पार्टी के नेता के रूप में पदभार संभाला। उनके प्रतिद्वंदी पेनी मोर्डॉन्ट कंजर्वेटिव सांसदों से पर्याप्त समर्थन नहीं जीत सके। वह लिज ट्रस का स्थान लेंगे, जिन्होंने पिछले सप्ताह अपने अशांत प्रीमियर में मुश्किल से 45 दिनों में इस्तीफा दे दिया था। 42 साल के ऋषि सुनक 200 से अधिक वर्षों में पहले ब्रिटिश एशियाई प्रधानमंत्री हैं और सबसे कम उम्र के होंगे। यहाँ उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट देखो, भारत के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन किस शहर में किया गया? करेक्ट आंसर है मुंबई। डिटेल्स देख लो। तो भारत की पहली प्रवासन निगरानी प्रणाली का उद्घाटन महाराष्ट्र के महिला एवं बाल विकास मंत्री मंगल प्रभात लोढ़ा ने मुंबई में किया। वेबसाइट आधारित एमटीएस कमजोर मौसमी प्रवासी लाभार्थियों की आवाजाही पर नजर रखेगी। इस प्रणाली का उद्देश्य प्रवासी गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली महिलाओं और बच्चों के बारे में जानकारी प्रदान करना है। राज्य विभाग ने व्यक्तिगत विशिष्ट पहचान संख्या के माध्यम से इन लाभार्थियों के आंदोलनों को ट्रैक करने के लिए एक वेबसाइट आधारित एमटीएस बनाया है। नेक्स्ट देखो, वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सप्ताह 2022 का मेजबान कौन सा देश है? करेक्ट आंसर है नाइजीरिया। डिटेल्स देख लो।
तो वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सप्ताह 2022 24 October से 31 October तक मनाया जाता है। ग्लोबल एमआईएल वीक 2022 विश्वास और एकजुटता पर केंद्रित है, क्योंकि यह लोगों, मीडिया, डिजिटल प्लेटफॉर्म, सरकारों, निजी क्षेत्र और गैर सरकारी संगठनों से संबंधित है। यह पिछले वर्ष में मीडिया और सूचना साक्षरता के संबंध में कुछ आशाजनक कार्रवाइयों पर प्रकाश डालता है और कैसे मीडिया और सूचना साक्षरता विश्वास को पोषित करने और अविश्वास का मुकाबला करने में मदद करती है। यूनेस्को ने इस वर्ष के एमआईएल सप्ताह के लिए थीम की घोषणा विश्वास का पोषण एक मीडिया और सूचना साक्षरता अनिवार्य के रूप में की है। ग्यारहवें वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सप्ताह की मेजबानी नाइजीरिया द्वारा की जाती है और अबूजा में हो रही है, साथ ही ऑनलाइन भी। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। बात करें यहाँ पर नाइजीरिया की तो इसकी कैपिटल है अबूजा, करेंसी है नाइजीरियन नायरा। नेक्स्ट देखो, हाल ही में डिट्रिच मात्सिट्स का निधन हो गया। वह किस प्रसिद्ध एनर्जी ड्रिंक कंपनी के सह संस्थापक थे? करेक्ट आंसर है रेड बुल। डिटेल्स देख लो। तो energy drink company Red Bull के सह संस्थापक और Red Bull Formula One racing team के संस्थापक और मालिक ऑस्ट्रियाई अरबपति डिट्रिच मात्सिट्स का निधन हो गया। वह 78 वर्ष के थे। रेड बुल रेसिंग टीम ने 2010, 2011, 2012 और 2013 में कंस्ट्रक्टर्स चैंपियनशिप जीतकर फार्मूला वन में सफलता हासिल की है। वह विंग्स फॉर लाइफ फाउंडेशन के सह संस्थापक थे, जो हेंज गिनी गार्डनर के साथ मिलकर रीढ़ की हड्डी के अनुसंधान का समर्थन करता है। 2014 से फाउंडेशन ने फंड जुटाने के लिए Wings for Life world run का आयोजन किया है। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट देखो, किस राज्य ने ईमानदारी की दुकानें खोली हैं? करेक्ट आंसर है केरल। डिटेल्स देख लो। तो केरल के एर्नाकुलम जिले के 15 स्कूलों में ईमानदारी की दुकानें खोली गई हैं। ईमानदारी की दुकानें छात्र पुलिस कैडेट एसपीसी परियोजना का एक हिस्सा है, जिसका उद्देश्य छात्रों के लिए सत्य और सत्य निष्ठा पर मूल्यवान सबक प्रदान करना है। इन दुकानों में ना कोई सेल्समैन रहेगा और ना ही कोई दुकानदार मौजूद रहेगा। छात्र अपनी जरूरत की वस्तुओं का चयन कर सकते हैं और प्रत्येक वस्तु के लिए एक टेबल पर रखे संग्रह बॉक्स के अंदर पैसे छोड़ सकते हैं। प्रत्येक वस्तु की मूल्य सूची उसके आगे प्रदर्शित होती है। बात करें यहाँ पर केरला की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Mulla Periyar dam Periyar, Idukki dam Periyar, Kakki dam Kakki. National parks में आता है Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park, Periyar national park. Kerala की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, चीफ मिनिस्टर पिनारई विजयन। नेक्स्ट देखो, नेत्रहीनों के लिए तीसरे टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया गया है? करेक्ट आंसर है युवराज सिंह। डिटेल्स देख लो। The Cricket Association for the Blinds in India CABI ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर युवराज सिंह को दिसंबर में भारत में होने वाले नेत्रहीनों के लिए तीसरे टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया। अजय कुमार रेड्डी बी टू आंध्र प्रदेश भारतीय टीम का नेतृत्व करेंगे, जबकि वेंकटेश्वर राव डुन्ना बी टू आंध्र प्रदेश उप कप्तान होंगे। वर्ल्ड कप के मैच 6 से 17 दिसंबर के बीच होंगे। भाग लेने वाले देश भारत, नेपाल, बांग्लादेश, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, पाकिस्तान और श्रीलंका है। उद्घाटन मैच गत चैंपियन भारत और नेपाल के बीच 6 दिसंबर को फरीदाबाद में खेला जाएगा। नेक्स्ट देखो, कौन सा एशियाई देश चक्रवात सितरंग से प्रभावित हुआ है? करेक्ट आंसर है बांग्लादेश। डिटेल्स देख लो। तो चक्रवात सितरंग ने बांग्लादेश के भारी आबादी वाले निचले इलाकों में प्रवेश किया, जिसमें कम से कम नौ लोगों की मौत हो गई है। बरगुना, नरेल, सिराजगंज और द्वीपीय जिले बहौल में मौत की सूचना है। वैज्ञानिकों के अनुसार जलवायु परिवर्तन संभवतः चक्रवातों को अधिक तीव्र और लगातार बना रहा है और बांग्लादेश को पहले से ही संयुक्त राष्ट्रीय और नागरिक समाज समूहों द्वारा उन देशों में से एक के रूप में दर्जा दिया गया है जो सदी के अंत के बाद से चरम मौसम की घटनाओं से सबसे अधिक प्रभावित है। बात करें यहाँ पर बांग्लादेश की तो इसकी कैपिटल है ढाका, करेंसी है बांग्लादेशी टका। नेक्स्ट है, एफएटीएफ द्वारा हाल ही में किस देश को उच्च जोखिम वाले देशों की सूची में शामिल किया गया है? करेक्ट आंसर है म्यांमार। डिटेल्स देख लो। सबसे पहले एफएटीएफ की फुल फॉर्म है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। तो money laundering and terrorist financing watchdog FATF ने म्यांमार को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है और सदस्यों से म्यांमार में व्यापारिक संबंधों और लेन देन के लिए उचित परिश्रम बढ़ाने का आह्वान किया है। एफएटीएफ ब्लैक लिस्ट, जिसे आधिकारिक तौर पर कॉल फॉर एक्शन के अधीन उच्च जोखिम क्षेत्राधिकार के रूप में नामित किया गया है, कमजोर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद विरोधी फंडिंग नियामक ढांचे वाले देशों की पहचान करता है। फरवरी 2020 में म्यांमार ने अपनी रणनीतिक कमियों को दूर करने के लिए प्रतिबद्ध किया। म्यांमार की कार्य योजना सितंबर 2021 में समाप्त हो गई। बात करें यहाँ पर म्यांमार की तो इसकी कैपिटल है नेपीडो, करेंसी है बर्मीज कयात।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत में नए अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है एलिजाबेथ जोन्स। डिटेल्स देख लो। तो अमेरिकी सरकार ने वरिष्ठ विदेशी अधिकारी एलिजाबेथ जोन्स को भारत में अमेरिकी दूतावास में चार्ज डी अफेयर्स और अंतरिम नियुक्त किया है। दुनिया में सबसे अधिक परिणामी द्विपक्षीय साझेदारी को आगे बढ़ाने और विस्तार करने के लिए यह कदम उठाया गया है। एलिजाबेथ जोन्स, जो हाल ही में अफगान पुनर्वास प्रयासों के समन्वयक थे, जल्द ही नई दिल्ली के लिए प्रस्थान करेंगे। वर्तमान में पेट्रीसिया एलसीना नई दिल्ली में अमेरिकी दूतावास में प्रभारी डी अफेयर हैं। उन्होंने 9 सितंबर 2021 को कार्यभार ग्रहण किया। लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए, अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन बने हैं? करेक्ट आंसर है अमन सहरावत। डिटेल्स देख लो। तो अमन सहरावत ने कुश्ती में इतिहास रच दिया क्योंकि वह स्पेन में अंडर 23 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान बने। 16 वर्षीय सहरावत ने फाइनल में जूनियर यूरोपीय रजत पदक विजेता तुर्की के अहमद डूमन को 12-4 से हराकर स्वर्ण पदक जीता। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। क्विकली बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो ऋषि सुनक ब्रिटिश के पहले Indian descent plus youngest PM बने हैं। वे 42 इयर्स के हैं। इंडिया के पहले माइग्रेशन मॉनिटरिंग सिस्टम का उद्घाटन मुंबई में किया गया। Global media and information literacy week 2022 को होस्ट किया नाइजीरिया ने। डिट्रिच मैथिस का निधन हो गया। वे रेड बुल के को फाउंडर थे। केरला में ऑनेस्टी शॉप्स खोली गई हैं। Third T twenty world cup for the blind के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं युवराज सिंह। साइक्लोन सितरंग ने बांग्लादेश को हिट किया है। एफएटीएफ की list of high risk countries में ऐड किया गया है म्यांमार को। यूएस एम्बेसडर टू इंडिया बने हैं एलिजाबेथ जोन्स। और अंडर 23 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है first Indian wrestler Aman Sehrawat ने। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे के। आपका पहला क्वेश्चन है, किस संगठन ने one health joint plan of action का अनावरण किया? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व विकास सूचना दिवस कब मनाया जाता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see in my next session.